दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMCLIX के ऑनलाइन पोर्टल में। तो आप सबके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है इस समय की कि PET आवेदन के लिए जो आखिरी मौका है वो आज यानी कि मंडे है बस। इसके बाद कोई भी इसकी डेट रजिस्ट्रेशन या फॉर्म अप्लाई करने की नहीं बढ़ाई जाएगी। ये देखिए अमर उजाला की न्यूज़ है, UPSSSC रविवार शाम तक यहाँ पर 24 लाख रजिस्ट्रेशन हुए और उन 24 लाख रजिस्ट्रेशन में 15 लाख लोगों ने सक्सेसफुली अपना फाइनल सबमिट भी कर दिया है। और इसमें साफ साफ लिखा हुआ है, अगर आप PET परीक्षा में शामिल नहीं हुए तो आप आयोग की भर्तियों में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UPSSSC PET की प्रारंभिक अर्हता परीक्षा PET के लिए आवेदन की अंतिम तिथि आगे नहीं बढ़ाई जाएगी। आयोग ने अभ्यर्थियों को अपने आवेदन संबंधी कार्यवाही अंतिम तिथि 21 जून तक पूरा कर लेने की सलाह दी है। अब तक 15 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। UPSSSC ने समूह ग के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली लागू की है। इसके अंतर्गत किसी भी पद की भर्ती के लिए होने वाली मुख्य परीक्षा के लिए PET में शामिल होना आवश्यक है। आयोग रिक्त पदों के लिए घोषित मुख्य परीक्षा में PET के स्कोर के हिसाब से तय संख्या में अभ्यर्थियों को शामिल होने का मौका देगा। आयोग ने पहली बार PET का आवेदन निकाला है। आयोग ने प्रारंभ में 30 से 35 लाख आवेदन आने का अनुमान लगाया था, लेकिन यह संख्या पूरी नजर होती नहीं आ रही है। आयोग के चेयरमैन प्रवीण कुमार ने बताया कि 25 मई से PET के लिए आवेदन की शुरुआत हुई थी, तब से 20 जून की शाम तक टोटल चौबीस लाख अड़तीस हज़ार चार सौ तिरासी अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इनमें से पंद्रह लाख सत्ताईस हज़ार नौ सौ इक्यासी ने सफलतापूर्वक अपने आवेदन सबमिट कर लिए। दोस्तों, ये संख्या भी कम नहीं होती है पंद्रह लाख। अभी हो सकता है नॉर्मली शाम तक, आज तक का समय है क्योंकि, तो ये संख्या बढ़कर सत्रह अठारह लाख भी हो सकती है। उन्होंने बताया कि आवेदन की फीस के रूप में अब तक चौबीस करोड़ छिहत्तर लाख पैंसठ हज़ार छः सौ सत्तर रुपये जमा कर लिए गए हैं। चेयरमैन ने बताया कि सोमवार को आवेदन की अंतिम तिथि है, इससे आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। और फ्रेंड्स, एक समस्या भी है, जब आप UPSSSC की वेबसाइट इसमें खोल रहे हैं तो आपको कभी-कभी उसमें एरर बता रहा है या सर्विस अनअवेलेबल। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपके पास आज आखिरी मौका है, इसको बार-बार खोलते रहें और किसी भी तरीके से अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दें, चाहे कैफ़े पे जाके या खुद मोबाइल से, क्योंकि इसमें साफ-साफ पेपर में लिखा है कि इसके बाद आवेदन की कोई भी तिथि बढ़ाई नहीं जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक करिए और भी PET एग्जाम से रिलेटेड छोटी बड़ी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।